चुनाव में चेहरा पार्टी हाई कमांटाय करती है किन्तो अभी सरकार हमारी है और मुख्यमंत्री भुपेश बगेल हैं तो चुनाव भी उन्हीं के चेहरे पर होगा ऐसा मैं मानता हूँ यह कहना है कॉंग्रिस के प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम का पार्टी के सीटों पर आगामी 2023 के चुनाव को लेकर चिंतन मनन और बैठक कर रहे हैं मुख्यमंत्री जी हैं वुपेश बगेल राब टियसी देशाब हमारे मंत्री मंदल के सभी सदस्य है और चेहरा तो हाई कमांट तही करता है मुख्यमंत्री मानी वुपेश बगेल साब उनके चेहरे पर नमलत की नावारे में वही संगठनात्मत बैठक एवं सरगुजा दौरे पर उनने कहा कि मिक्षा किया है अगर कुछ कमिया उनकमियों को हम लोग संगठन इस तरह पर बैठके उसका निराकत करेंगे थेंक यो देखिए हम लोग राजनितिक दल के लोग हैं हम अपनी लाइन लंबी करते हैं कौन आएगा नहीं आएगा उबात की बात है वही नंदुबार साय के कौंगरिस प्रवेश पर कहा कि कौंगरिस आदिवासियों का सम्मान करती है और भाजपा में उनकी उपेक्षा हो रही थी इसलिए वे कौंगरिस में आये हैं और उन जैसे बड़े नेताओं का हम सम्मान करते हुए उनका उप्योग करेंगे अदिवासि नेता है हर बेक्षी का प्रभाव रहता है हम उमीद करेंगे कि कंगरिस पार्टी में अगर आये हैं तो उसका लाब मिले भारती जनता पार्टी जिरंग से वरिष्ट नेताओं की उपेक्षा की भारती जनता पार्टी हमेशा आदिवासियों की उपेक्षा की वार्ति जनता पार्टी में आदिवासी नेताओं को लगातार नजर अंदाज किया गया मगर कांग्रेस पार्टी हमेशा आदिवासी नेताओं का संबान करती रही है मुझे लगता है उसके आने से पार्टी को लाब मिलेगा 15 सालों के बाद 36 गड़ में सरकार बनाने वाली कांग्रेस खुद अपने नेताओं को सरकार बनते ही उपेक्षित कर रही है और सरगुजा के नेताओं से ज़्यादा इस बात को अच्छे से और कौन बता सकता है लगेहात मोहन मरकाम को अपने पार्टी कारेकरताओं एवंपदाधिकारियों से भी दो चार होना चाहिए और उनकी समस्याओं को सुननी चाहिए जितना कारेकरता एवंपदाधिकारी यह उपेक्षित हैं शायद दूसरे संभाग में नहीं होंगे तमाम संगर्ठनात्मक बैठक के साथ साथ कारेकरताओं की स्थिति की भी तो लेनी चाहिए